तो चलिए बताते हैं confession और एडमिशन के बीच का डिफरेंस। तो फर्स्ट पॉइंट, confession एक एक्यूज्ड द्वारा दिया गया स्टेटमेंट है जिसे उसी के खिलाफ किसी भी आपराधिक कार्रवाई में साबित करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। एडमिशन यूजुअली सिविल ट्रांजैक्शन से संबंधित होता है और इसमें सेक्शन 17, 18, 19, 20 ऑफ एविडेंस एक्ट के अकॉर्डिंग किसी भी व्यक्ति द्वारा किया गया एडमिशन के सभी स्टेटमेंट्स शामिल होते हैं।